ओके then, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं CA SANKALP KANSTIYA। स्वागत है आपका इस नए सेशन में on AFM advanced financial management। क्या आप कुछ नया सीखने के लिए तैयार है public? Let the game begin. चलो भाई चलो। सो लास्ट सेशन में आपको बोला था फर्स्ट दो सेशन एकदम आराम आराम वाले होंगे अपने। Will just have one one hour lectures, ठीक है। लास्ट सेशन तो शायद फिर भी वन आवर से थोड़ा ज्यादा था, आज भी approximately one one and half hour maximum तक मैं लूंगा, वन आवर आई थिंक हो जाएगा उतना। बट कल से अपन स्टार्ट करेंगे एक नया चैप्टर एंड वहां से अपन प्रॉपर मोमेंटम गेन कर लेंगे, ठीक है ना। अभी आप लोगों के लिए वार्म अप है, ठीक है। फर्स्ट होता है ना कि भाई मेन मैच में खेलने के पहले जो भी परफॉर्मर है उसको मेन मैच में six hours seven hours perform करना है, बट उसके पहले वो आधा घंटा थोड़ा सा जॉगिंग कर लेता है, वार्म अप कर लेता है। तो बस अभी अपना जॉगिंग और वार्म अप का टाइम चालू है। बट ये जॉगिंग और वार्म अप के टाइम में भी अपन काफी कुछ सीख रहे हैं, समझ रहे हैं, जैसे अपन ने लास्ट सेशन में सीखा और समझा। So last session was very very fruitful. यहाँ पे अपन लोग ने समझने की कोशिश की कि अपना टोटल पोर्शन कैसे डिवाइडेड है। सो डिस्क्रिप्टिव एमसीक्यूज में डिवाइडेड है, 70 marks, 30 marks, and for the whole world, again I am telling you guys, for the whole world the, चलो मेरे को एक इन जनरल बताओ कितना याद है तुम्हारे को AFM में टोटल कितने चैप्टर्स है, अगर मैं तुम्हारा टेस्ट लूं तो। कम ऑन गाइस, AFM में टोटल कितने चैप्टर्स है, कम ऑन एवरीबॉडी, क्या बता सकते हैं? 15, वेरी गुड। दुनिया के लिए 15 चैप्टर्स है, बट आपके और मेरे लिए उस चैप्टर को अपन लोग ने कितने पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है? बोलो बोलो, चल चल। Yes, for the world they have 15 chapters. हमारे लिए हमने इसको 4 फेजेस में डिवाइड कर दिया है, phase 1, phase 2, phase 3, phase 4। 30 marks, 30 marks, 30 marks, 30 marks, right. तो मेरे लिए जैसे ही एक फेज कंप्लीट होगा मैं बोलूंगा भाई 30 marks in my pocket, 60 marks, 90 marks, 120 marks. How it is divided? तो पहले फेज में आते हैं 3 चैप्टर के, आप लोगों को चैप्टर के नाम याद हो गए, ठीक है। सो अब फेज वाइज कर रहे हैं ना, तो चैप्टर के नाम भी थोड़े अपने को याद होते जा रहे हैं। Mutual funds, portfolio management, valuation of security एक फेज हो गया। फेज 2 में आ गया forex, international financial management, derivatives, international rate, risk management, I R R M rather. Then we have mergers and acquisitions, business valuations, advanced capital budgeting in phase 3, and phase 4 financial, uh, corporate policy, risk management, security analysis, startup finance and securitization falls in phase 4. So I hope ये चारों phases अपने को in terms of chapters clear हो गए होंगे, so that there is no issue at all.
ठीक है पब्लिक, क्या बोलते हो, डन है? ठीक है, इसके बाद में तुम्हारे को बताया था कि अपन कंटेंट में क्या कवरेज करने वाले हैं। बॉस इसके अलावा आपको और कुछ करने की जरूरत नहीं है। आप देख रहे हो ना, मतलब ये हंड्रेड परसेंट कवरेज होने वाला है। ठीक है, इधर इधर तक हंड्रेड परसेंट कवरेज होने वाला है, एक चीज भी छोड़ने नहीं वाला हूं मैं। ठीक है, and then we will also keep on conducting test. जितना आप लोग टेस्ट लिखोगे उतना आपको समझ में आएगा how you are going to perform. And finally यहां पे मैंने आपको बताया ऑप्टिमाइज्ड के थ्रू अपन क्या-क्या कवर करने वाले हैं। So it will have past paper trends, study mentor, preview, concept theory examples, practical questions, MCQs, everything. And finally अपना ब्रह्मास्त्र, and that is your magic book, the summary book for the exam time revision with revision videos. Alright guys, so ये सारी चीजें आप लोग को मिलने वाली है। जैसा आप लोग ने देखा होगा, आप लोग को एक गूगल ड्राइव का लिंक मिलेगा, वहां पे ये जो भी रिटर्न नोट्स है वो आपके अपलोड हो जाएंगे। उधर ही आपको एक एक्सेल मिलेगा जहां पे शेड्यूल दिया है, चैप्टर, कॉन्सेप्ट, क्वेश्चन, ड्यूरेशन, वो चीज भी यहाँ पे आपको मिल जाएगी। So that's how the whole system works. ठीक है, अब अपने को आज सेशन को और आगे बढ़ाना है, तो चलो आओ। और मैंने आप लोग को बोला था कि यूजुअली अपन लोग एक आदत रखेंगे, we will try at max possible to revise whatever has been taught in the earlier sessions. तो पहले के सेशंस में जो भी पढ़ा है मैं आपको उसको रिवाइज करवाऊंगा और फिर ही अपन आगे बढ़ेंगे। क्या बोलता है पब्लिक, सही है ना आइडिया? डन। सो अभी मैंने आप लोगों को एक आइडिया दे दिया है कि अपन ने लास्ट सेशन में क्या किया था और अब कहानी को और आगे बढ़ाने वाले हैं। एंड जैसा आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, मैंने लिखा है AFM basics, connecting markets to finance, connecting markets to finance. Alright guys, चलो आ जाओ, आइए। So how are we going to connect markets to finance? Let's try and understand that. ठीक है, मैं आप लोग को एक दो एग्जांपल देना चाहता हूं कि कैसे चीजें कनेक्टेड होती है। क्या तुम लोग ने कभी इकोनॉमिक टाइम्स पढ़ा है? <laughs> अरे सर ये क्या बोल दिया आपने। क्या तुम लोग को पता है इकोनॉमिक टाइम्स क्या होता है? या, अ, उसके अलावा और भी जो न्यूज़पेपर्स आते हैं, जैसे मिंट करके एक आता है न्यूज़पेपर, बिजनेस स्टैंडर्ड करके एक न्यूज़पेपर आता है, इकोनॉमिक टाइम्स तो है ही ऑब्वियसली, कितने सारे न्यूज़पेपर्स आते हैं। सर हमारे को तो ये सब पढ़ने का टाइम नहीं मिल पाता सर, हम बड़े लोग हैं, हम आर्टिकलशिप कर रहे हैं। बट अगर आप लोग पढ़ोगे ना, then in that case every थर्ड या फोर्थ डे पे आपको इकोनॉमिक टाइम्स में एक या दो चीज रिलेटेड इंफॉर्मेशन मिलेगा ही मिलेगा। दुनिया का कोई भी इकोनॉमिक टाइम्स हो, कहने का मतलब क्या है पता है क्या? दुनिया का कोई भी फाइनेंस रिलेटेड पेपर हो, मार्केट्स रिलेटेड पेपर होगा ना, तो that paper will always always speak, that paper will always always speak of few things, and one of them, ladies and gentlemen, is called as interest and the other is called as inflation. क्या आप लोग ने इन दोनों वर्ड के बारे में सुना है? क्या तुम लोग ने repo rate, reverse repo rate ऐसा कुछ सुना है? डोंट वरी, मैं आपको सब बताऊंगा। इन्फ्लेशन वर्ड तो सुना ही होगा। हम्म, हाँ, है। सो, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी इकोनॉमी के फाइनेंशियल मार्केट में। जी हाँ, एंड आज मैं आपको बताऊंगा दो ऐसी इकोनॉमीज जिसने इंटरेस्ट एंड इन्फ्लेशन को प्रॉपरली मैनेज नहीं किया एंड उनके रिपरकशंस क्या थे, व्हाट वाज द रिपरकशंस, मतलब उसका इंपैक्ट क्या था उनकी इकोनॉमी के ऊपर, एंड कैसे यही दो चीजें interest and inflation play such an important role in shaping, developing of an economy. ठीक है, अपन बहुत हीरो बन के सीधा चालू तो कर देते हैं, चलो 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 सर चैप्टर चालू करते हैं, म्यूचुअल फंड चालू करते हैं, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट ये वो, बट अपने को अगर फाइनेंशियल मार्केट्स के बेसिक्स के बारे में ही नहीं पता होगा, मार्केट, स्टॉक मार्केट जो तुम लोग ने इतना सुना है वो क्यों ऊपर ऊपर जा रहा है, क्यों वो नीचे जा रहा है, क्यों वो रेड है ग्रीन है, अगर वही चीजें नहीं पता होगी then in that case how are we going to become a successful chartered accountant or a successful financial analyst? कैसे अपन इस सब्जेक्ट को, अ, अ, एक जस्टिस दे पाएंगे? Not possible at all. And that is where my practical experience comes into the picture. And ये अब मैं आप लोगों को बताने वाला हूं that how are we going to approach each and everything. आज का जो सेशन है वो आपका दिमाग ओपन कर देगा in terms of how the market works. और आज के बाद अगर आपको ट्रेडिंग करना हुआ, जो सबको चाहिए as a, as a budding article clerk, as a budding chartered accountant, आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे ब्रॉडली मैक्रो इकोनॉमिक्स प्ले करता है एक रोल फाइनेंशियल मार्केट्स में। जी हाँ, आइए समझने की कोशिश करते हैं। और आज जो मैं समझाऊंगा ना वो इतना बेस ले डाउन कर दूंगा, फाउंडेशन ले डाउन कर दूंगा दैट आगे आप लोग को ये हमेशा जिंदगी भर काम आएगा। मतलब बाय डिफॉल्ट जब मैं portfolio management, valuation of security और ये सब चीजें करवा रहा हूं ना, तब तो यूज आना ही आना है। इसके अलावा भी ये आपको बहुत यूज आने वाला है इन योर प्रैक्टिकल लाइफ। तो क्या आप ऐसी सब चीजें सीखने के लिए तैयार है पब्लिक? चलो तो फिर लेट द गेम बिगिन। अब मैं सबसे पहले एग्जांपल ले रहा हूं। देखो तो आज का मेरा जो पूरा फोकस है ना, that is on this.
Connecting markets to finance, and markets are heavily heavily dependent on two things. याद रखना ये बात, दिमाग में गांठ बांध लो कि ये दो चीजें सबसे ज्यादा जरूरी होती है। जब भी आप इकोनॉमिक टाइम्स पढ़ो या कहीं पे भी जाओ, यू विल ऑलवेज फाइंड, कभी आप सीएनबीसी ओपन करना या ये सब चीजें तो भी आप लोग के लिए बहुत ज्यादा एक्सट्रीम लेवल की है, बट जब आप सुनना, सुनोगे ना, यू विल फाइंड दैट कोई भी इकोनॉमिस्ट या कोई भी है ना, he is always discussing these two things, एक इंटरेस्ट रेट्स एंड दूसरा inflation. The most two important aspects for any, any, any financial economy. जी हाँ, वेरी इंपॉर्टेंट। और आज दो, ये दो एस्पेक्ट्स का इंपैक्ट समझाने के लिए पूरा इकोनॉमी पे मैं आप लोगों को लेके चलूंगा दो कंट्रीज के पास जिसने इन दो चीजों को प्रॉपरली मैनेज नहीं किया था and they had a very tough time. एक जिस कंट्री का नाम है जापान एंड दूसरा जिस कंट्री का नाम है जिम्बाब्वे। जी हाँ, जापान इंटरेस्ट रेट्स को मैनेज करने की वजह से, जिम्बाब्वे इन्फ्लेशन को ना मैनेज करने की वजह से बहुत बुरी हालत में फंस गया था। आओ मैं आपको बताता हूं। चलो अब मैं स्टार्ट कर रहा हूं इंटरेस्ट रेट वाले इंपैक्ट के ऊपर से। ये इंटरेस्ट रेट क्या होते हैं मैं आपको बता दूं for just a basic understanding कि अगर आपको लोन चाहिए या अगर आपको आपका पैसा डिपॉजिट करना है, then in that case can I से आपको बैंक में जाना पड़ता है। अरे बोलो हाँ या ना। तो बैंक अगर समझो आपको लोन चाहिए या आपको डिपॉजिट करना है, तो बैंक जो रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको दे रही है, क्या वो बैंक जो दे रही है आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट, क्या वो अपने मन मर्जी से कुछ भी दे देती है? कुछ भी, कुछ भी क्या, या फिर कुछ थॉट प्रोसेस के साथ वो दिया जाता है? क्या ना इससे आरबीआई से इंटरकनेक्शन के साथ वो दिया जाता है? क्या ना इससे जो फाइनेंस मिनिस्टर है, राइट, या फिर फॉर that एग्जांपल जो आरबीआई के गवर्नर है उनके डायरेक्शंस के हिसाब से दिया जाता है। Obviously finance minister, RBI governor, ये सब जो पैनल होता है इकोनॉमिस्ट के, मॉनेटरी पॉलिसी जो बनाते हैं ना, वो मॉनेटरी पॉलिसी के पैनल के हिसाब से डिसाइड किया जाता है that what is going to be the prevailing interest rates in the market. जी हाँ, ऐसा नहीं कि बस चलो आज ऐसे ही, आ, किसी ने सेवन परसेंट दे दिया, कोई थ्री परसेंट दे रहा है, कोई वन परसेंट दे रहा है, नो। हाँ, उसमें पॉइंट फाइव परसेंट का ऊपर नीचे हो सकता है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, बिकॉज वो जो बैंक है वो खुद अपना एक इंटरेस्ट का कॉस्ट बेयर कर ले, या it can be a different thing. But इतना बड़ा वेरिएशन नहीं होगा कि कोई बैंक टू परसेंट दे रहा है, कोई बैंक फाइव परसेंट, कोई बैंक दे रहा है सेवन परसेंट, नहीं, इतना वेरिएशन नहीं होगा। वाई? Because एक जनरल, एक जो जनरल बेंचमार्क है, जो एक जनरल बेसिस है, वो तो आपको आरबीआई फाइनेंस सेक्टर से ही डिटरमाइन होगा। जी हाँ, so that is where the monetary policy of the government plays a very important role in determining the interest rates. क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आपको लोन मिल रहा है? आज की तारीख में आपके पेरेंट्स को पूछना, शायद उनका होम लोन होगा, तो वो होम लोन जो है उन्होंने सेवन परसेंट पे भी होम लोन का इंटरेस्ट पे किया होगा, आज नाइन परसेंट पे भी पे कर रहे होंगे। तो क्यों फ्लक्चुएशन हो रहा है वो? Because of interest rate fluctuation जो मॉनेटरी पॉलिसी के बेसिस पे डिसाइड होता है। कुछ समझ में आ रहा है? थोड़ा हाई लेवल की बातें कर रहा हूं मैं, मॉनेटरी पॉलिसी, इंटरेस्ट रेट, बोलो बोलो, tell tell guys, yes yes yes. So monetary rates, reverse rate, reverse rate, normal interest rate, reverse repo rate, ये वो सबसे डिटरमाइन होता है आपका इंटरेस्ट रेट्स। ठीक है, ठीक है। अब आओ मैं आप लोग के साथ डिस्कस करने वाला हूं एक ऐसी इकोनॉमी जहां पे we are going to go in depth of how interest rate plays such a important role. अच्छा, जापान नाम तो सुना होगा सेनोरिटा, क्या आप लोग ने जापान का नाम सुना है? चलो, जापान किस चीज के लिए फेमस है? दो तीन चीज जिसके लिए जापान फेमस है जो आपको पता है। Come on guys, come on, come on, give your, give your answer. Yes, few things which you feel that yes Japan is famous for. Very good. चलो मैं बोलता हूं आपको दो चीज के लिए जापान बहुत ज्यादा फेमस है, एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट और एक fortunate incident. One of them is Hiroshima Nagasaki, ठीक है, वर्ल्ड वॉर हुआ था, ठीक है, वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पे atomic bomb was put on Hiroshima Nagasaki. And the second positive thing जिसके लिए जापान फेमस है is very nicely said by मेघना Rinki, and that is technology. And that is, yes, you guys have heard it right, technology. Can I say innovation? आजकल तो ये फेसबुक और इंस्टाग्राम पे अपन लोग देखते हैं, ओपन करते हैं तो देखते हैं यार कितना कितना क्या क्या इनोवेशन आता है वहां पे। तो जो जापान का वो लोग का रील्स होता है उस पे they show much of, they show so much of technology, so much of innovation, ठीक है। जो इंडिया में बुलेट ट्रेन 2025 तक भी एक डिस्टेंट ड्रीम है, वो bullet train Japan has already introduced in 1960s. Would you believe it? क्या आप विश्वास कर सकते हैं 1960s में? जी हाँ, they are almost 60 years in those terms ahead of us. Bullet train का तो अपने लिए तो एक ख्वाब है, उन्होंने उसको हकीकत बनाया था in the year 1960 and they did it. ठीक है, जबकि 1940s में तो उनके यहाँ पे हिरोशिमा नागासाकी और बॉम्बिंग और ये सब हुआ था, बट उन्होंने बोला कि बॉस ये सब चीजों को पीछे रखो, हम ये सब चीजों के ऊपर रोने वाले हैं नहीं ज्यादा, जो हो गया जो सो हो गया। और उसमें कुछ कुछ गलती जापान की भी थी। फ्रैंकली स्पीकिंग कैसा है पता है क्या, जापान ने पहले अमेरिका का एक पर्ल हार्बर करके जगह है वहाँ पे बॉम्बिंग किया था, और फिर उसके रिवेंज में अमेरिका ने, अ, हिरोशिमा नागासाकी के ऊपर बॉम्बिंग किया था। तो मैं नहीं बोलूँगा कि पूरी तरह से ही, अ, जापान की, I mean America की गलती है, बट हाँ इतना बड़ा nuclear bomb that was too much to on those people जिनका कोई गलती है भी नहीं। बट ठीक है, anyways, so will not get into that history and politics now. But Japan का अगर मैं पॉजिटिव देखता हूँ तो आज की तारीख में दुनिया का कहीं भी टेक्नोलॉजी का बात हो, दुनिया में कहीं पे इनोवेशन का बात हो, तो Japan stands tall and Japan is the one which always take lead in it. ठीक है, क्या अब आप मुझे बता सकते हैं कि जीडीपी वाइज जापान वर्ल्ड के रैंकिंग में कहाँ पे आता है? वर्ल्ड का सबसे हाईएस्ट जीडीपी किसका है? चलो ये सब चीजें थोड़ी थोड़ी नॉलेज आप लोगों को होना चाहिए। सर हम तो आर्टिकलशिप के अलावा, हमको ऑडिट टैक्स के अलावा कुछ आता ही नहीं है। नहीं, अब नहीं चलेगा। मेरे सेशन में आए हो तो आप लोगों को पूरे वर्ल्ड मार्केट का नॉलेज मैं दिलवा के ही छोड़ूँगा। आप मुझे बताओ कि वर्ल्ड में जापान का स्टैंडिंग कहाँ पे है in terms of technology, uh, in terms of GDP, sorry in terms of GDP. बोलो बोलो, tell tell, any idea? Well Japan stands third. ठीक है, Japan is third in terms of GDP. Japan is third क्यों in terms of GDP. First कौन है पता है क्या? First is Uncle Sam, America. Second is China and third is yes Japan. अब फन फैक्ट सुनना जो मैं तुम्हारे को दे रहा हूँ, फन फैक्ट सुनना जो मैं तुम्हारे को दे रहा हूँ ध्यान से, ठीक है। The fun fact is Japan third largest GDP, known for innovation, ठीक है, Known for innovation. This country का GDP in the year 1996, which is 25 years back approximately, and उसका GDP in the year 2021, क्या कोई गेस कर सकता है कितना है? क्या कोई गेस कर सकता है कितना है? चलो मैं आप लोग को एक इसका जीडीपी दे देता हूं। 1996 में जापान का GDP was approximately 4.5 dollar trillion. 4.5 trillion dollars was Japan's GDP in the year 1996. क्या आप गेस कर सकते हैं जापान का GDP in the year 2021? Any guesses guys? Come on. ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, सोचो सोचो। अप्रॉक्स, मुझे भी अप्रॉक्स नंबर्स ही चाहिए, मुझे भी कोई एग्जैक्ट नहीं चाहिए। Well well well, it is still, so यहां पे मैं थोड़ा सा इसको इंक्रीज कर देता हूं, ज्यादा था। So well, it was approximately 4.9 trillion dollars in 1996 and 2021 में भी it is 4.9 trillion dollars. जी हाँ। नाउ आइडियली अगर आप ये गैप देखोगे तो इट इज 25 इयर्स का गैप। आप मुझे बताओ 25 इयर्स में क्या इस इकोनॉमी को बहुत ज्यादा बढ़ नहीं जाना चाहिए था? हाँ, बढ़ जाना चाहिए था ना। बट आज अगर आप देखोगे तो ये इकोनॉमी उधर का उधर ही है। उसका सबसे बड़ा रीजन है इम्प्रॉपर फाइनेंशियल पॉलिसीज। जी हाँ, इम्प्रॉपर फाइनेंशियल पॉलिसीज। एंड उस फाइनेंशियल पॉलिसी में सबसे जो गलत उन्होंने एक चीज की थी और वो है मैनेजिंग इंटरेस्ट रेट्स। तो सर क्या हुआ था, कैसे हुआ था, बताओ। आज अब मैं आप लोग को वही चीज बताने जा रहा हूं और आगे कितना काम आएगा आपको ये देखना। So improper financial policies, they could not manage the interest rates properly. तो ऐसा क्या हुआ था, चलो आओ मैं आप लोग को बताता हूं। ठीक है, क्या इम्प्रॉपर फाइनेंशियल पॉलिसीज उन लोग को, उन लोग ने की थी। इम्प्रॉपर फाइनेंशियल पॉलिसीज, ठीक है, आइए देखते हैं, मैं आपको बताता हूं। लेट नाइनटीन एटीज में, <clears throat> लेट नाइनटीन एटीज में जापान क्रूड ऑयल इंपोर्ट करता था, ठीक है, जापान क्रूड ऑयल इंपोर्ट करता था। Okay, now it used to import crude oil. Obviously जब इंपोर्ट कर रहा है तो डॉलर्स में इंपोर्ट कर रहा है, ठीक है ना, it used to import in dollars. अब हुआ क्या अचानक से कि डॉलर का जो रेट है इंक्रीज्ड, डॉलर का रेट इंक्रीज, तो डॉलर वन डॉलर से इक्वल टू फाइव येन या रुपीज समझते हो, रुपीज फाइव से बढ़कर one dollar equal to rupees fifteen हो गया। ये अपने को समझ में आता है। अब मेरे को बताओ, अगर एक डॉलर, पहले मैं है ना देखो इंडिया भी है ना क्रूड ऑयल डॉलर में इंपोर्ट करता है। अब से फॉर एग्जांपल एक डॉलर का पांच रुपया था, अब अचानक से एक डॉलर का पंद्रह रुपया हो गया, फिफ्टीन रुपीज हो गया, तो मेरे लिए कॉस्ट बढ़ गया या मेरे लिए कॉस्ट कम हो गया? आप मुझे बताओ। मेरे लिए, मैं इंपोर्ट कर रहा हूं, डॉलर को इंपोर्ट कर रहा हूं, मैं क्रूड ऑयल को इंपोर्ट कर रहा हूं और डॉलर में पेमेंट कर रहा हूं। पांच रुपए की था एक डॉलर, आज वही एक डॉलर का पंद्रह रुपया देना पड़ रहा है। मेरे लिए कॉस्ट बढ़ गया या कम हो गया? बोलो आप बताओ। हाँ भाई, can I say the cost has increased? ये अभी अगर मैं आप लोग को वो लोग के टर्म्स में बता देता हूं, युआन के टर्म्स में, कि पहले क्या था, एक डॉलर था पांच युआन, अब एक डॉलर हो गया पंद्रह युआन। तो can I say cost of production increased, बराबर है, इसकी वजह से इन्फ्लेशन हो गया। इन्फ्लेशन समझते हो, increase in cost of production, in simple terms बोलूं तो इसकी वजह से कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बहुत बढ़ गया पूरे के पूरे जापान में, पूरे के पूरे जापान में बहुत ज्यादा कॉस्ट ऑफ इंक्रीज्ड प्रोडक्शन हो गया। अभी अंडरस्टैंडिंग गाइस? अरे बोलो बोलो, चल चल, यस, चलो। सो अब, अब, अब हुआ क्या, ध्यान से समझना। अब से फॉर एग्जाम्पल मैं, अ, एक इंडस्ट्री हूं, ठीक है, मैं एक मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री हूं in Japan. I am a manufacturing industry in Japan, ठीक है। हर मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री को है ना ऑयल की जरूरत पड़ती है, ठीक है, तो ऑयल की जरूरत पड़ती है, ठीक है। ऑयल के लिए पहले मैं से हंड्रेड डॉलर्स का ऑयल लेता था, इस हंड्रेड डॉलर का ऑयल का मेरे को कॉस्ट पड़ता था से युआन फाइव हंड्रेड, जस्ट एक एग्जांपल। अब टुडे जब मैं ये ऑयल ले रहा हूं तो ये सेम हंड्रेड डॉलर का ऑयल मेरे को कितने का पड़ रहा है? क्या ना इसे युआन फिफ्टीन हंड्रेड। तो मेरा तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ गया। अब इससे जो मैं प्रोडक्ट बनाने वाला हूं, पहले मेरा जो प्रोडक्ट बनता था, पहले मेरा जो प्रोडक्ट बनता था जब मेरा डॉलर फाइव युआन फाइव हंड्रेड था, तब मेरा प्रोडक्ट बनता था युआन से टेन थाउजेंड में। आज because of increase cost of import oil production and all of that, मेरा ये बनता है युआन फिफ्टीन थाउजेंड में। अभी अंडरस्टैंडिंग? अब इस कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन इंक्रीज होने की वजह से, ठीक है, Japan is a major exporter, ठीक है, जापान अपने प्रोडक्ट्स को क्या करता है? एक्सपोर्ट करता है, तो उसकी वजह से उसका एक्सपोर्ट प्राइस भी इंक्रीज हो गया। देखो क्या हुआ, मेरा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन पहले था से युआन टेन थाउजेंड, ठीक है, अब वो इंक्रीज होके हो गया युआन फिफ्टीन थाउजेंड। तो अगर मेरा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन इंक्रीज हो गया है, क्या ना इसे अब मैं एक्सपोर्ट करूंगा तो वो भी कॉस्ट बढ़ जाएगा। पहले जब मैं एक्सपोर्ट करता था ना, पहले जब मैं एक्सपोर्ट करता था तो इस पे मैं ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज करके युआन ट्वेल्व थाउजेंड में एक्सपोर्ट कर देता था, युआन ट्वेल्व थाउजेंड में एक्सपोर्ट कर देता था। अब, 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 अब मैं अगर ट्वेंटी परसेंट मार्जिन रखता हूं तो मैं कितने में एक्सपोर्ट करूंगा? तुम लोग सोच समझ के बताओ मुझे, तुम लोग मुझे सोच समझ के बताओ अब मैं कितने में एक्सपोर्ट करूंगा। Everybody, everybody think and tell, बोलो बोलो, चल चल। हाँ एब्सोल्युटली करेक्ट, बीस परसेंट आप लोग ने भी बढ़ा दिया पंद्रह परसेंट के ऊपर, तो आज मैं एटीन थाउजेंड युआन में एक्सपोर्ट करूंगा, बराबर है। अब ये कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में बहुत सारी चीजें आ जाती है, एक तो मेन जो क्रूड ऑयल इंपोर्ट किया वो, प्लस हम लोग के जो अदर प्रोसेसिंग कॉस्ट है। अब हुआ क्या, ये क्रूड ऑयल की इंक्रीज होने की वजह से बाकी काफी सारे कॉस्ट बढ़ गए, ठीक है। अब, अब, अब जो मेरे बिजनेस वाले लोग थे, they wanted to use the, uh, you can say loan, उनको लोन चाहिए रहता है, कोई भी बिजनेस एंटिटी होने दो, उनको रेगुलर बेसिस पे ना लोन चाहिए होता है, क्योंकि लोन लेंगे वो लोग तो ही अपना उनका वर्किंग कैपिटल चलते रहेगा एंड उनका बिजनेस आगे चलते रहेगा। अब यहां पे क्या हुआ, अब यहां पे क्या हुआ, इनका कॉस्ट इतना बढ़ गया, इनका कॉस्ट इतना बढ़ गया, इसकी वजह से इनका एक्सपोर्ट का प्राइस भी बढ़ गया। तो जो लोग एक्सपोर्ट या जापान से इंपोर्ट करते थे, उनको लगा यार जापान तो बहुत महँगा हो गया। जैसे अमेरिका, अमेरिका जापान से बहुत कुछ इंपोर्ट करता था, हाँ भले ही उनका हिरोशिमा नागासाकी हुआ, बट बाद में दोनों ने सुलह कर लिया और बोला कि ठीक है। तो Japan use to import, use to export a lot of its products to America, and America also use to import a lot of products from Japan. But अब जापान तो महँगा हो रहा है, तो अब अमेरिका क्या करेगा? अमेरिका दूसरे एवेन्यूज ढूंढना चालू कर दिया। बट जापान ने बोला अरे भाई ऐसा मत कर अमेरिका, मैं तेरे को सस्ते में देता हूँ। और अब उस सस्ते में देने की वजह से जापान ने एक फाइनेंशियल पॉलिसी इंट्रोड्यूस किया। किसके लिए पता है? जापान ने, जापान के मॉनेटरी या जापान बैंक ने एक मॉनेटरी पॉलिसी इंट्रोड्यूस किया, एक मॉनेटरी पॉलिसी इंट्रोड्यूस किया और बोला कि अगर, अगर जापान को ये इन्फ्लेशन को बीट करना था, देखो क्रूड ऑयल और डॉलर और ये सब के प्राइस बढ़ने की वजह से इन्फ्लेशन बढ़ गया था, बराबर है, इन्फ्लेशन बढ़ने की वजह से, इन्फ्लेशन बढ़ने की वजह से कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ गया था। इसको काउंटर करने के लिए जापान के मॉनेटरी पॉलिसी ने क्या किया, इंटरेस्ट, अगर आपको एज अ बिजनेस लोन चाहिए और इंटरेस्ट आपका एक कॉस्ट है, तो इंटरेस्ट उन्होंने रेट्स रिड्यूस कर दिया। और इंटरेस्ट रिड्यूस करने की वजह से जापान की गवर्नमेंट को लगा, जापान की बैंक को लगा कि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन भी रिड्यूस हो जाएगा। अगर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन रिड्यूस हो जाता है, then in that case can I say they will be able to export at a lower cost, मतलब उनका जो टोटल एक्सपोर्ट का प्राइस है वो लो हो जाएगा। ठीक है, वो इंटेंशन से कि एक्सपोर्ट अपना मैनेजेबल हो जाए, सस्ता हो जाए, एक्सपोर्ट अपना चीप हो जाए, उन्होंने इंटरेस्ट रेट्स को रिड्यूस कर दिया। समझ में आया इधर तक? क्योंकि आपने जब लोन लिया है तो आप लोन के लिए इंटरेस्ट पे कर रहे हो, जब आप इंटरेस्ट पे कर रहे हो वो आपका एक कॉस्ट है। अब हो क्या रहा है, आपके बाकी सब कॉस्ट भी बहुत सारे बढ़ गए, क्रूड ऑयल का कॉस्ट, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, बाकी सब कॉस्ट बढ़ गए और उस पर से इंटरेस्ट का भी इतना सारा कॉस्ट। तो जापान की बैंक ने बोला, जापान के गवर्नमेंट ने बोला चल ठीक है, ये जो क्रूड ऑयल और ये सब का कॉस्ट बढ़ रहा है वो ठीक है, अब उसका तो हम कुछ नहीं कर सकते, बट एटलीस्ट अपनी मॉनेटरी पॉलिसी को चेंज करके इंटरेस्ट रेट्स तो हमारे हाथ में है, क्यों ना इंटरेस्ट रेट को, जो रेट पे हम लोग लोन देते हैं वो इंटरेस्ट रेट को हम लोग कम कर दें। अगर वो इंटरेस्ट रेट को हम लोग ने कम कर दिया then in that case तुम्हारा जो इंटरेस्ट कॉस्ट है वो कम हो जाएगा, तो ओवरऑल कहीं ना कहीं कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम हो जाएगा, तो एटलीस्ट तुम लोग एक्सपोर्ट एक सही प्राइस पे बेच पाओगे। क्या इतना सिनारियो आप लोग को समझ में आया क्यों जापान गवर्नमेंट ने इंटरेस्ट रेट कम किया? समझ रहे हो क्यों? क्योंकि ये बढ़ती हुई महँगाई को, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को ऑफसेट करना था, और ये ऑफसेट करने के लिए उनको लगा कि कहीं ना कहीं ये मेरे को रिड्यूस करने की जरूरत है, कहीं ना कहीं ये मेरे को रिड्यूस करने की जरूरत है।
Are you understanding guys? बोलो बोलो, टेल टेल। इधर तक समझ में आया गाइस? तो मैं आगे बढ़ता हूं। क्लियर है इधर तक? ठीक है। तो अब जापान की गवर्नमेंट, आप ऐसा सोचो आप जापान की गवर्नमेंट हो, आप जापान की बैंक हो, मॉनेटरी पॉलिसी आपके हाथ में है, तो आप क्या करोगे? आप मुझे बताओ क्या करोगे? जो जापान की बैंक ने किया क्या करोगे? आप भी क्या करते? बोलो ना भाई, इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ रहा है, इधर यहाँ पे बिजनेस वाला आप लोग को रोज रोज बोल रहा है अरे गवर्नमेंट कुछ करो, इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ रहा है, गवर्नमेंट कुछ करो, प्लीज कुछ करो। तो गवर्नमेंट बोलेगा यार देख बाहर इन्फ्लेशन बाहर की वजह से मैं क्या कर सकता हूं। तो आप बोलोगे इंटरेस्ट रेट कम कर दो, हम लोग जो आपको लोन लिया है उसके ऊपर जो इंटरेस्ट दे रहे हैं वो इतना सारा इंटरेस्ट दे रहे हैं, तो वो तो कुछ करो, कुछ करो, उसका कम करने की कोशिश करो, बराबर है। तो उसके लिए आप भी अगर बैंक ऑफ जापान हो, मॉनेटरी पॉलिसी आपके हाथ में है, तो आप क्या करोगे? बोलो, चलो फटाफट जवाब दो। यस, जापान बैंक ने भी कुछ ऐसा ही किया सर, एटलीस्ट जो अपने हाथ में है, जो इंटरेस्ट रेट्स है, भाई आज की तारीख में इतने सारे बिजनेसेस है, वो हमारे को, वो हमारे को क्या दे रहे हैं? करेक्ट, वो हमारे को इंटरेस्ट दे रहे हैं। बैंक पे लोन लिया हुआ है, तो लोन लिया हुआ है तो लोन का interest rates which was 5% is now reduced by the Bank of Japan. By the Bank of Japan, उन्होंने रिड्यूस कर दिया इसको टू 1%. बधाई हो, बहुत बहुत बधाई हो। क्या आप अगर सोचो आप बिजनेसमैन हो, ठीक है, आपके कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ते जा रहे हैं, आप जिसको एक्सपोर्ट करते थे अमेरिका, वो बोल रहा है अरे तेरा तो कॉस्ट बहुत बढ़ गया है, मेरे को तेरे पास से नहीं चाहिए, मेरे को तेरे पास से नहीं चाहिए, तेरा तो कॉस्ट बहुत बढ़ गया है। अगर ऐसा आपको अमेरिका वाले बोलने लगे तो कहने से आपको चाहिए कि आपका कॉस्ट कम हो जाए। कॉस्ट कम होने के लिए आपने बैंक को बोला लोन का रेट ऑफ इंटरेस्ट कम कर दो, तो बैंक ने मॉनेटरी पॉलिसी को चेंज करके लोन का रेट ऑफ इंटरेस्ट 5% से 1% कर दिया। जी हाँ, अब आप मुझे बताओ as a businessman are you happy और not? Are you happy और not? You are happy? इधर तक अपने को समझ में आ गया क्या पूरा सिचुएशन चल रहा था, आप विजुअलाइज कर पा रहे हो? एंड ये एक्चुअली हुआ था भाई। अब हुआ क्या, ध्यान से सुनना। ये जो जापान के लोग हैं ना, ये भी बड़े तिगड़मबाज है। तिगड़मबाज मतलब वो लोग भी अपने जैसे आ, बोलते हैं ना जुगाड़ करना जानते हैं, वो भी अपने जैसे जुगाड़ करना जानते हैं। अब उन्होंने क्या किया, बैंक ऑफ जापान से बैंक ऑफ जापान से जो लो इंटरेस्ट रेट्स, जो लो इंटरेस्ट रेट्स में मिल रहा था, जो लो इंटरेस्ट रेट्स में मिल रहा था, वो चीज को वो लोग ने अडेप्ट करना चालू कर दिया। मतलब लो इंटरेस्ट रेट फाइव परसेंट था, अब वन परसेंट हो गया। ये शाणे लोग ने क्या किया, ध्यान से सुनना, क्या सुपर स्टोरी है। इन्होंने because interest rate इतना लो हो गया है, इन्होंने लोन लेना चालू किया और ये लोन लेके देखो अभी मार्केट में लोन पहले पांच टके पे मिलता था, अब एक टके पे मिल रहा है। क्या हर एक आदमी अब लोन लेना चाहेगा? बोलो हाँ या ना। Everybody you have to answer guys. क्या आप भी, पहले आपको लोन मिलता था फाइव परसेंट पे, अब आपको लोन मिल रहा है वन परसेंट पे, क्या आप भी लोन लेना चाहेंगे या नहीं लेना चाहेंगे? बोलो बोलो, चल चल। हंड्रेड एंड वन परसेंट, एक टके पे लोन मिल रहा है यार, क्या खोटा क्या बुरा। Hundred and one percent I will want to take loan. And Japan के लोगों ने भी लोन लेना चालू किया एट वन परसेंट। वो लोन लेके, वो लोन का इतना कम इंटरेस्ट रेट, बैंक ने क्यों कम इतना इंटरेस्ट रेट किया? आप लोग मुझे बताओ, बैंक ने ये फाइव परसेंट से वन परसेंट क्यों किया इंटरेस्ट रेट? बोलो बोलो, चल चल। बैंक ने ये interest rate one five percent से वन परसेंट क्यों किया? सोच समझ के बताओ। चलो एवरीबॉडी गाइस, देखो कीप ऑन कम्युनिकेटिंग, जितना कम्युनिकेट करते रहोगे उतना चीजें इंटरेस्टिंग होती रहेगी, अदरवाइज तो सो जाओगे बैठे बैठे। चलो, बैंक जापान ने ये इंटरेस्ट रेट्स क्यों कम किया? हाँ, इन्फ्लेशन की वजह से, ठीक है। तो किसको बेनिफिट देना चाहता था ये बैंक ऑफ जापान? ये लोन का इंटरेस्ट रेट कम करके जापान का बैंक किसको इंटरेस्ट रेट देना, इस किसको बेनिफिट देना चाहता था? To reduce cost of production, correct. किसको बेनिफिट देना चाहता था ये बैंक ऑफ जापान? सोच समझ के बताओ। चलो everybody answer, try to answer. हम्म, ये लोन का जो इंटरेस्ट रेट कम किया है, एब्सोल्युटली करेक्ट, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री के लिए, बिजनेस सेक्टर के लिए किया है ये सब। किसके लिए किया है? मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री के लिए, बिजनेस के लिए। बट आपको पता है जापानीज लोगों ने क्या करना चालू कर दिया? ये जो लोन है वन परसेंट पे उठाया और इसको यूज करना चालू कर दिया, इन्वेस्ट करना चालू कर दिया रियल एस्टेट में। हाँ, अब ध्यान से सुनना क्या हुआ, ठीक है। अब बहुत सारे लोग लोन लेने लगे और इन्वेस्ट करने लगे रियल एस्टेट में। अगर आप लोगों को पता होगा तो रियल एस्टेट में भी इन्वेस्ट करना है तो आदमी को लोन की जरूरत तो पड़ती ही है, ठीक है भाई, करोड़ों का इन्वॉल्व होता है पैसा उसमें। तो उन्होंने इन्वेस्ट करना चालू किया रियल एस्टेट में। इसकी वजह से क्या हुआ, रियल एस्टेट का सेक्टर बढ़ गया, इधर डिमांड बढ़ गया, demand increase in real estate, बराबर कि नहीं? अगर कोई भी चीज का डिमांड बढ़ता है तो उसका भाव बढ़ेगा या कम होगा? Demand increased in real estate market of Tokyo. Tokyo आप लोगों को सबको पता ही होगा, जापान का capital. So real estate market में डिमांड बढ़ गया, ठीक है। क्यों? क्योंकि सब लोग खरीदने लगे, सब लोग बोले अरे एक टके पे लोन मिल रहा है, चल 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 खरीद ले खरीद ले, चल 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 घर खरीद ले घर खरीद ले घर खरीद ले, रियल एस्टेट खरीद ले, एकदम आलू के जैसे बिकने लगा। सो टोक्यो, आप विश्वास नहीं करोगे भाइयों और बहनों, टोक्यो का रियल एस्टेट मार्केट था रुपीज हंड्रेड पर स्क्वायर फीट। एक एग्जांपल दे रहा हूं मैं। पब्लिक ने लोन लिया, लोन लेके इन्वेस्ट करते गए करते गए, इन्वेस्ट करते गए रियल एस्टेट में, लैंड में इन्वेस्ट करते गए, बिल्डिंग में इन्वेस्ट करते गए, देखते ही देखते real estate prices of Japan increase. Tokyo का एग्जांपल लिया है, बाकी पूरा real estate prices of Japan star. ए, तुम लोग बताओ, तुम लोग ने नहीं बताया भाई, इतना डिमांड बढ़ते जाएगा, ये मेरे को भी घर चाहिए, मेरे को भी घर चाहिए, मेरे को भी लैंड चाहिए, मेरे को भी ऑफिस चाहिए, मेरे को भी बिल्डिंग चाहिए। अगर इतना रियल एस्टेट का डिमांड आ गया तो भाव बढ़ेगा या कम होगा, क्या लगता है भाई? भाव बढ़ते जाएगा ना, कोई भी चीज का डिमांड आता है तो वो तो अपना भाव बढ़ा ही देता है यार पब्लिक, हाँ या ना? अरे बोलो बोलो, चल चल, yes sir, yes sir. And that is what happened with Tokyo prices as well. उसका रियल एस्टेट प्राइसेस, उसका रियल एस्टेट प्राइसेस बढ़ने लगा। अब ये आपको एक ओवरऑल इकोनॉमी का सिनारियो बता दिया। अब उसमें से मैं एक बंदे का यहां पे एग्जांपल लेता हूं, एक बंदे का एग्जांपल लेता हूं जो जापान में ही रहता है, जिसका नाम है संकल्प कामोशी, जिसका नाम है संकल्प कामोशी। ये बंदा भी उधर ही रहता है। कहां पे रहता है? जापान में ही रहता है। अब ध्यान से इस बंदे की स्टोरी सुनना, ठीक है। इसने, मैं तुम लोगों को रुपीस के टर्म्स में बता रहा हूं तो अपने को वो इजी अंडरस्टैंडिंग रहेगा। संकल्प कामोशी नाम कैसा है, है ना, अच्छा है ना, एसके। चलो, सो अब हुआ क्या पता है क्या, मैंने दस लाख रुपए का लोन लिया, मैंने दस लाख रुपए का लोन लिया एट वन परसेंट, वन परसेंट पे इंटरेस्ट मिल रहा था मेरे को, बराबर है। सो एक मैंने दस लाख रुपए का लोन लिया और ये दस लाख रुपए का लोन लेके रियल एस्टेट में इन्वेस्ट कर दिया। चुपचाप रियल एस्टेट का मैंने प्रॉपर्टी ले लिया, साकी कामो। <laughs> ओके, जो भी नाम रखना है रखो यार, क्या फर्क पड़ता है नाम में क्या रखे। चलो, सो मैंने दस लाख का रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट कर दिया। ध्यान से सुनना इस स्टोरी को, ठीक है। अब जैसे ही मैं रियल एस्टेट में इन्वेस्ट कर रहा हूं, अब डिमांड और बढ़ते जा रहा है। जैसा आप लोग देख रहे हो यहाँ पे डिमांड बढ़ते जा रहा है, डिमांड बढ़ते जा रहे हैं तो रियल एस्टेट प्राइस बढ़ते जा रहे हैं। ये जो 10 लाख की चीज थी ये हो गई 20 लाख रुपए की। जी हाँ, अब ध्यान से सुनना, क्या होता है पता है क्या, जब आप घर लेते हो ना तो आपको कुछ मॉर्टगेज करना पड़ता है। ये आप लोग ने सुना है मॉर्टगेज, गिरवी होता है ना, वो तुम लोग ने मूवीज में देखा होगा, मैंने गहने गिरवी रख के घर लिया वैसा। तो वैसे ही लोगों ने क्या किया, यहाँ पे घर लिया 10 लाख का, एक परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट देके, अब इस घर का वैल्यू हो गया 20 लाख। इस 20 लाख के वैल्यू के ऊपर मैंने और लोन लिया 1% पे, और मैंने और रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट कर दिया, मैंने और रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट कर दिया। आप लोग समझ रहे हो? अब हुआ क्या, इसका वैल्यू और बढ़ गया, और 20 लाख से, और 20 लाख से, से 40 लाख हो गया, ठीक है। इसका वैल्यू और बढ़ गया, और बढ़ने की वजह से मैंने और लोन ले लिया, ठीक है, और मैंने क्या ले लिया, लोन ले लिया, एंड ये मैंने लोन वापस से कम रेट के ऊपर ले लिया। अब हुआ क्या, गवर्नमेंट ऑफ जापान को ये चीज रियलाइज होना चालू हो गई कि ये संकल्प कामोशी जैसे बहुत सारे लोग हैं जो क्या कर रहे हैं पता है क्या, जो लोन ले रहे हैं, बट वो लोन लेके हम लोग बैंक ऑफ जापान बोल रहा है, गवर्नमेंट ऑफ जापान बोल रहा है, हम लोग ने तुम लोग के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट कम किया इसके लिए कि तुम लोग बिजनेस सेक्टर में, इंडस्ट्री में इन्वेस्ट कर सको, बट तुम लोग ने बिजनेस में और इंडस्ट्री में इन्वेस्ट ना करके रियल एस्टेट में इन्वेस्ट किया। वही रियल एस्टेट के प्रॉपर्टी को इन्फ्लेट होते जा रहा है, उसी के बेसिस पे और लोन ले रहे हो और रियल एस्टेट में डाल रहे हो और उसका प्रॉपर्टी का वैल्यू इन्फ्लेट हो रहा है और लोन ले रहे हो और उस लोन को, अ, कहीं ना कहीं तुम लोग रियल एस्टेट में डाल रहे हो। तो आप मेरे को बताओ, जापान का गवर्नमेंट इस चीज से खुश होगा या ना खुश होगा? Bank of Japan will be happy और not? And अब बैंक ऑफ जापान ये चीज जैसे ही उसको पता चलती है over a period of time, क्या करेगा बैंक ऑफ जापान, ये आप लोग को मेरे को सोच समझ के बताना है कमेंट्स पे। बताओ फटाफट, I am waiting for your comment. सोच समझ के ये होते गया, संकल्प कामोशी 10 लाख का लोन, 10 लाख का उसने प्रॉपर्टी लिया, वैल्यू 20 लाख का हो गया। क्यों? क्योंकि रियल एस्टेट का प्राइसेस बढ़ गया, उसका वैल्यू 40 लाख का हो गया, उसने और उस, उस वैल्यू के बेसिस पे मॉर्गेज रख के और लोन ले लिया, और लोन लेके और रियल एस्टेट में इन्वेस्ट कर दिया, और रियल एस्टेट का प्राइसेस बढ़ गया। बैंक ऑफ जापान ये पूरा हेरा फेरी देख रहा है। आप लोग को बताना है, अगर आप बैंक ऑफ जापान हो, आप सबसे पहला काम क्या करोगे? आप अगर वहां के गवर्नर हो, आप वहां के इकोनॉमिक पॉलिसी, मॉनेटरी पॉलिसी के हेड हो, आप सबसे पहला काम क्या करोगे? रिंकी शर्मा ने जवाब दिया है, Kiran very good, other everybody is answering, great great great. मैं इंडिविजुअल नाम लेना अवॉइड करूंगा because then there will be lot of names. हाँ, एब्सोल्युटली करेक्ट, सब लोग ने सही जवाब दिया है। एंड यही किया जापान के बैंक ने भी।
उन्होंने इंटरेस्ट रेट्स जो वन परसेंट था उसको इंक्रीज करके बोला हम वापस से बैंक रेट फाइव परसेंट पे लेकर आ रहे हैं। एंड अब क्या हुआ उसके बाद पता है आपको? इमीडिएटली पूरा का पूरा रियल एस्टेट मार्केट, पूरा का पूरा real estate market of Japan crashed. जो चीज दस लाख से बीस लाख से चालीस लाख की हो गई थी, आज वो क्रैश होके चालीस लाख से क्रैश होके बीस लाख, बीस लाख से क्रैश होके दस लाख, इनफैक्ट दस लाख की चीज भी अब पाँच लाख के ऊपर आ गई, because there was now default. Public ने तो एक परसेंट के हिसाब से सोचा था, पब्लिक अब डिफॉल्ट करने लगा इन इंटरेस्ट रेट। उसके पास पाँच परसेंट देने का था ही नहीं कभी हिम्मत। अब जो मैंने इन्फ्लेटेड रेट के हिसाब से इतना सारा रियल एस्टेट लिया, उस रियल एस्टेट का भी वैल्यू डाउन, बहुत सारे लोग डिफॉल्ट करने लग गए इन जापान। एंड इस एक छोटी सी मॉनेटरी इंटरेस्ट रेट की गलती के वजह से जापान को इतना बड़ा भुगतान करना पड़ा कि आज भी, आज भी उसका जो जीडीपी है, जो आज से पच्चीस साल पहले था, ऑलमोस्ट उतना ही है। This basically is called as stagnation. And ये स्टैग्नेशन क्यों हुआ पता है आपको? क्योंकि उन्होंने अपना इंटरेस्ट रेट्स प्रॉपरली मैनेज नहीं किया, उन्होंने अपना इंटरेस्ट रेट्स प्रॉपरली मैनेज नहीं किया। तो क्या अगर आप अब गवर्नमेंट ऑफ जापान है तो क्या आप सोच समझ के इंटरेस्ट रेट को मैनेज करेंगे? The answer is yes, because उसका इंपैक्ट आप देख रहे हो कितना ज्यादा आता है, कितना ज्यादा उसका इंपैक्ट आता है। ए समझ गुरु एवरीबॉडी, बोलो बोलो चल चल, समझे? अब रियल एस्टेट मार्केट क्रैश हो गया, लोगों के पास ऐसा हालत था कि अब क्या करे। अब बैंक ने ये सब चीज को मॉर्गेज लिया था, गिरवी रखा था, बट उन्होंने तो लोन ये सोच के दिया था कि इसके वैल्यू ट्वेंटी लाख है, फोर्टी लाख है, अब इसका अचानक से वैल्यू फाइव लाख हो गया। सो बैंक भी कहीं ना कहीं एकदम, अ, अ, प्रॉब्लम में आ गया, जो इन्वेस्टर्स थे वो भी प्रॉब्लम में आ गया। इवन दो जापानीज इतना अच्छा प्रोडक्ट्स बना रहा है, इतना इनोवेशन कर रहा है, बट ये एक मॉनेटरी पॉलिसी की वजह से real estate market crash, banks of Japan, so many banks of Japan crash and it was a mayhem. इतना बड़ा इशू कि चालीस साल तक, अप्रोक्सीमेटली थर्टी, थर्टी फाइव इयर्स तक जापान को इसका you can say repercussions, impact झेलना पड़ा। And that is where interest rates play such an important role in any economy. सारी दुनिया को पता है जापान के साथ क्या हुआ था।
कि आज जापान वर्ल्ड की सबसे बड़ी इकोनॉमी बन सकती थी अगर ये एक गलती वो टाइम पे उन्होंने नहीं की होती। या तो इंटरेस्ट रेट को थोड़ा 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 करके बढ़ाना था, कम करना था। उन्होंने क्या किया, चलो चलो बेनिफिट देते हैं, सीधा फाइव परसेंट से रिड्यूस करके वन परसेंट कर दिया। पुष्पा कभी नहीं। इसके लिए अगर आप लोग आज की तारीख में इकोनॉमिक टाइम्स कभी खोलोगे ना मेरे कहने के बाद, और तुम लोग इकोनॉमिक टाइम्स ओपन करके रीड करोगे ना, तो इंटरेस्ट रेट्स या तो 0.25% से बढ़ते हैं या मैक्सिमम 0.5% से बढ़ते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट को पता है कि अदरवाइज क्या हो सकता है, अदरवाइज क्या हो सकता है। क्या समझ में आया आप लोग को? ये स्टोरी समझ में आई? पूरा पूरा कनेक्ट कर पाए? देखा आप लोग ने कैसे इंटरेस्ट रेट से जापान और फाइनेंस कितना कनेक्टेड था, कितना कनेक्टेड था। अभी क्लियर एवरीबॉडी? इसको कहते हैं जापानीज एसेट बबल। इसको प्यार से कहते हैं Japanese asset bubble. So interest rates के इंपैक्ट क्या हुआ? Yes, it resulted in Japanese asset bubble. Wow, what a concept. समझे? ये मजा आया ये कॉन्सेप्ट में? तो मैं ऐसे और भी स्टोरीज और कॉन्सेप्ट्स और ऐसे करके, देखो मेरा स्टाइल एकदम क्लियर है। मैं ना पहले एक एग्जाम्पल देता हूँ, एग्जाम्पल से मैं कॉन्सेप्ट को डिराइव करता हूँ, और फिर जो अपना फॉर्मूला डेरिवेशन होता है, और फिर प्रैक्टिकल क्वेश्चंस अपन लोग सॉल्व कर पाते हैं। बिकॉज अपन लोग ने स्टोरी के फॉर्म में, एग्जाम्पल के फॉर्म में कोई चीज पढ़ी होती है, वी नेवर फॉरगेट दैट, है ना? एंड वही मैं चाहता हूं कि आप कभी भूलो ना और आपको इंटरेस्ट आए इस चीज में, और आप लोग भी इसका रिसर्च करोगे, आपको भी मजा आएगा। हम्म। क्या आप लोगों को भी ये तरीका सही लगा? If everybody says yes, this is how I will continue. मतलब आप लोगों को और भी ऐसी बहुत सारी चीजें मैं फाइनेंस रिलेटेड बता सकता हूँ, मजा आ जाएगा, बता रहा हूँ। हम्म। चलो, पब्लिक का बहुत बड़ा पॉजिटिव रिस्पॉन्स आया है। चलो, तो क्या मैं आप लोगों को अब स्टोरी नंबर टू के ऊपर लेके चलूं, जहाँ पे अपने को पता चलेगा कैसे इन्फ्लेशन की वजह से एक और country financially had a big impact. और फिर मैं आप लोगों को इंडिया के स्टॉक मार्केट को इंटरेस्ट और इन्फ्लेशन से कनेक्ट करके बताऊँगा, and that will be the high point of our session today. क्या बोलता है पब्लिक, तैयार हो आप लोग? Yes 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 guys, wow. आइए चलते हैं आज की दूसरी स्टोरी के ऊपर, the Japanese inflation bubble, sorry the Zimbabwean inflation bubble. आइए आइए आइए, समझने की कोशिश करते हैं कैसे जिम्बाब्वे ने क्या इंपैक्ट लिया है। यस, चलो, सो अब मैं तुम लोगों को कुछ क्वेश्चन पूछूँगा, देखते हैं तुम्हारा जनरल नॉलेज कितना अच्छा है। मुझे एक बात बताओ, मुझे एक बात बताओ, आपको क्या लगता है आज की तारीख में Zimbabwe you can say is like under developed country के जैसे गिनते हैं अपन लोग उसको? In the year 1985, any guesses, any guesses Zimbabwe कैसा था? Let me tell you guys, it was even better than America. Yes, जो आज की तारीख में वर्ल्ड का सबसे डेवलप्ड इकोनॉमी है उससे अच्छा था America. Yes, you heard that right. So one Zimbabwean dollar was greater, was greater than one US dollar. ठीक है, बट हुआ क्या फिर अचानक सर, क्या होगा? 1985 के बाद वहाँ पे थोड़े, अ, इश्यूज हो गए। कैसे इश्यूज? एनवायरमेंट रिलेटेड इश्यूज हो गए। एनवायरमेंट रिलेटेड इश्यूज, अ, जैसे फैमाइन, पता है आप लोग को फैमाइन और ये सब हो गया, इसकी वजह से there was a huge food shortage. वो लोग का जो पूरा, अ, फार्म्स है वो भी सब खराब हो गया, and it was a health disaster. पूरे के पूरे जिम्बाब्वे में there was a health disaster. ठीक है, तो फैमाइन आ गया, फूड शॉर्टेज आ गया, and there was big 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 wide spread health disaster in Zimbabwe. अब इसकी वजह से यहाँ पे ये लोग बहुत इशू में आ गए थे, एंड यहाँ पे जिम्बाब्वे ने कॉल किया यूएसए को to ask for loan, to ask for funding, and यहाँ से कहानी शुरू होती है जिम्बाब्वे के डाउनफॉल की। आइए, नहीं यूएसए ने कुछ नहीं किया, आप टेंशन मत लो, बट जिम्बाब्वे की पॉलिसीज में गड़बड़ हो गई। सो अब सुनो क्या हुआ। जिम्बाब्वे ने कॉल किया यूएसए को और बोला चल भाई लोन दे। यूएसए ने बोला ठीक है डन। यूएसए ने लोन दे दिया जिम्बाब्वे को, यूएसए ने लोन दे दिया जिम्बाब्वे को। अब आपको लोन दो, दो तरह से लोन को रीपे करना होता है। एक तो आपको उसका इंटरेस्ट रीपे करना होता है और दूसरा उसका आपको प्रिंसिपल रीपे करना होता है।
एक तो उसका आपको इंटरेस्ट रीपे करना होता है और दूसरा आपको उसका प्रिंसिपल रीपे करना होता है। अब ये रीपे करने के लिए जिम्बाब्वे ने क्या बेवकूफी की आपको पता है? Zimbabwe started printing unlimited notes, started printing unlimited notes. क्यों? क्योंकि उसको रीपे करना है इंटरेस्ट किसका? अमेरिका का, क्योंकि उसको प्रिंसिपल रीपे करना है किसका? अमेरिका का। तो it started printing unlimited notes. अब जब आप कोई भी चीज अनलिमिटेड करते हो ना, तो जब आप अनलिमिटेड नोट्स प्रिंट कर रहे हो, भले आप, ठीक है, आप बोलोगे हमको लोन रीपे करना है, बट वो अनलिमिटेड लोन, अनलिमिटेड जो पैसा प्रिंट कर रहे हो, वो जनरल मार्केट, जो जनरल पब्लिक है उसके पास भी आएगा, बराबर है। अब जैसे जैसे मेरे पास पैसा आते जाएगा ना, मैं उसको पागल के जैसे उड़ाते जाऊंगा, ठीक है, I will start, uh, spending more. अब उसकी वजह से हुआ क्या, एक पेन, एक पेन जो पहले 10 जिम्बाब्वियन डॉलर का मिलता था, अब पब्लिक के पास बहुत सारा पैसा है, तो पब्लिक पैसा उड़ाने के लिए रेडी है, तो पब्लिक सेम पेन का 15 जिम्बाब्वियन डॉलर भी देने लगा, उनको पता भी नहीं चला। That has resulted into inflation. But पंद्रह पर, दस से पंद्रह हुआ है तो चालीस पचास परसेंट इन्फ्लेशन हुआ है, तो उसका इंपैक्ट उनको इतना नहीं लगा। But over a period of time वो लोग ये प्रिंट करते गए, लोगों के पास पैसा आते गया, जितना मार्केट में पैसा आते जाएगा उतना पैसे का वैल्यू कम होते जाएगा। And that is what happened with Zimbabwe. कोई भी चीज याद रखना, अगर इजीली मिल जाए ना तो उसकी वैल्यू नहीं रहती है। इसीलिए बोलते हैं कि सीए का डिग्री डिफिकल्ट ही होना चाहिए, सीए का रिजल्ट और पासिंग परसेंटेज और एग्जाम डिफिकल्ट ही होना चाहिए, तो ही तो सीए का वैल्यू है। अगर वो इजी हो जाएगा तो हर कोई सीए बन जाएगा, और अगर हर कोई सीए बन गया तो आपको लगता है आपका वैल्यू रहेगा? आंसर चांसेस नहीं है। तो इन्होंने इतना प्रिंट करना चालू किया, value of Zimbabwean dollar got reduced, value of Zimbabwean dollar reduced. Boss reduce तो इतना हो गया कि एक टाइम पे आया उनका इन्फ्लेशन, उनका इन्फ्लेशन 50% छोड़ो, 200% छोड़ो, it was 1200%। Yes, and, and, and उन्होंने एक billion, 1 billion Zimbabwe dollar print करना चालू किया।
One billion Zimbabwe dollar print करना चालू किया। और ये वन बिलियन जिम्बाब्वियन डॉलर में आता क्या था पता है? एक ब्रेड का पैकेट, एक ब्रेड का पैकेट। अरे ये तो कुछ भी नहीं है, ये तो कुछ भी नहीं है। एक टाइम आया जब उन्होंने वन ट्रिलियन जिम्बाब्वे डॉलर का करेंसी प्रिंट किया। इसमें भी आया क्या पता है? एक ब्रेड का पैकेट। फाइनली उन्होंने अपना करेंसी ही डिसकंटिन्यू कर दिया। फाइनली जिम्बाब्वे डॉलर डिसकंटिन्यूड। क्या करे भाई, वैल्यू ही नहीं रहा। एक ट्रिलियन डॉलर का भी कोई वैल्यू नहीं, एक बिलियन, एक ट्रिलियन डॉलर का भी कोई वैल्यू नहीं है। उन्होंने डिसकंटिन्यू करके यूएस डॉलर को अपना बेस बना लिया। सोचो क्या हुआ पता है आपको? अब सुनो, अनलिमिटेड प्रिंटिंग ऑफ करेंसी, इसकी वजह से क्या हुआ? इन्फ्लेशन, अफलातून इन्फ्लेशन, अनलिमिटेड इन्फ्लेशन। एंड इसका इंपैक्ट क्या हुआ? लोकल या डोमेस्टिक करेंसी ही आपको साला इवेंचुअली डिसकंटिन्यू करना पड़ा। लोकल करेंसी ही आपको इवेंचुअली डिसकंटिन्यू करना पड़ा। And it was the worst time for Zimbabwe. It was the worst time for Zimbabwe. और फिर वही डेवलपमेंट के साथ साथ अंडर डेवलपमेंट होते गया। एंड आप देख रहे हैं कैसे ये एक गलती की वजह से जिम्बाब्वे वाज ट्रैश्ड। समझ रहे हैं आप लोग impact of these two things on finance? Are we understanding guys? Yes और नो? बोलो बोलो, चल चल। यस गाइस। वाओ, कैसा लगा आपको ये दो स्टोरीज और कैसा लगा आपको ये लर्निंग्स? मजा आ रहा है? कनेक्शन देख रहे हो आप लोग? Now this is where interest rates and inflation become so important. और मैं जो आपको बोल रहा था ना, इकोनॉमिक टाइम्स पढ़ना चालू करो। अब जब आप पढ़ोगे और ये चीजें देखोगे, अब आप कनेक्ट कर पाओगे and you will realise that how important these things were. अगर मैं अगर एक टुक में, एक शॉर्ट में इसको समराइज करना चाहूं, अगर मैं इसको एक शॉर्ट में समराइज करना चाहूं, तो आज अपन ने सीखा दो मेजर इंपैक्ट्स। कोई भी, कोई भी इकोनॉमिस्ट को, वर्ल्ड के सबसे बड़े फाइनेंशियल एनालिस्ट को आप पूछो, दो सबसे इंपॉर्टेंट चीजें कौन सी होती है, एंड वो आपको जवाब देगा। कोई भी मॉनेटरी पॉलिसी, कोई भी इकोनॉमी, कोई भी कंट्री को चलाने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट दो चीजें होती है, एक इन्फ्लेशन एंड दूसरा इंटरेस्ट रेट्स। एंड उन दोनों के बारे में अपन लोग ने देखा कैसे जापान ने उसको इम्प्रॉपरली मैनेज किया, जिसकी वजह से वहाँ पे आ गया स्टैग्नेशन, ठीक है, जिसको बोलते हैं एसेट बबल। एंड कैसे इंटरेस्ट रेट की वजह से जिम्बाब्वे में, जिम्बाब्वे में आ गया हाइपर इन्फ्लेशन, आ गया हाइपर इन्फ्लेशन। एंड उसकी वजह से बेचारों को अपना करेंसी ही डिसकंटिन्यू करना पड़ गया। एनीवेज, ए समझ गुरु, चलो अब मैं आप लोग को बता रहा हूँ, अब मैं आप लोग को बता रहा हूँ कि इंडिया का कनेक्शन इस चीज में कैसा, कैसे बैठता है। आइए let's now connect to the India. आप मुझे बताओ आज की तारीख में देखो कोई भी आरबीआई गवर्नर है, समझो आप आरबीआई गवर्नर है, आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? देखो एक घंटे में आज कितनी इंपॉर्टेंट चीज सीख गए कि सीधा आरबीआई गवर्नर का सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है वो भी आप अभी बता पाओगे। आज की तारीख में अगर आप आरबीआई के गवर्नर हैं या आप मॉनेटरी, अ, पॉलिसी के एक सदस्य हैं, तो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या होगी बताओ, सोच समझ के। कौन एवरीबॉडी, या रादर दो इंपॉर्टेंट चीज क्या होगी, सोच समझ के बताओ। Correct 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 sir, it is inflation and it is interest rates. And let me tell you, both are interconnected. ये अपन ने देखा बोथ आर इंटरकनेक्टेड। जापान में, जापान में इन्फ्लेशन आया, उसको मैनेज करने के लिए इंटरेस्ट रेट्स यूज किया। जापान में इन्फ्लेशन आया, इसको मैनेज करने के लिए इन्फ्लेशन, इंटरेस्ट रेट यूज किया। And that is where it happens. पहले इन्फ्लेशन आता है और फिर इंटरेस्ट रेट मैनेज करते हैं। तो इन्फ्लेशन क्या होता है, चलो आप समझाओ मुझे, इन्फ्लेशन क्या होता है? Can I से इंक्रीज्ड कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन? कोई भी अपना, अ, एक तो दो चीज, value of our currency decreases, बराबर है भाई। क्या होता है देखो, पहले मैं एक किलो सौ रुपए में लेकर आ रहा था, एक किलो राइस सौ रुपए में लेकर आ रहा था। आज वो सेम एक किलो का राइस के लिए मुझे वन फिफ्टी रुपीज देना पड़ रहा है। सो क्या हो रहा है यहाँ पे बेसिकली दो चीजें हो रही है यहाँ पे। एक, Cost of production increases on account of inflation. दूसरा, वैल्यू ऑफ मनी डिक्रीजेस। बस आज मेरे पैसे का वैल्यू नहीं है। पहले सौ रुपए में एक किलो राइस आता था, आज वन फिफ्टी रुपीज में वो सेम एक किलो राइस आ रहा है यार। एक रुपया जो, जो सौ रुपया था आज की तारीख में नाइनटीन फिफ्टीज में, <clears throat> आज उसका वैल्यू एक रुपया भी नहीं है। अभी understanding, this is what inflation does to an economy. Cost of production increases, value of money decreases. So अपने को, अपने को कैन आई से, अगर इन्फ्लेशन, देखो इन्फ्लेशन अगर बढ़ा, मैं ये दो चीज वापस से लिख देता हूं, यहां पे आप लोगों को कनेक्ट करता हूं, डोंट वरी। समझो अगर इन्फ्लेशन बढ़ता है, सुनो, अगर देखा मैं कैसे कनेक्ट कर रहा हूं, ध्यान से सुनना। अगर इन्फ्लेशन बढ़ता है देन इन दैट केस उसका क्या इंपैक्ट आएगा? अ, <clears throat> अभी अपन लोग ने देखा अगर इन्फ्लेशन बढ़ता है तो कहना से उसका क्या इंपैक्ट आएगा? कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ेगा, वैल्यू ऑफ मनी डिक्रीज होगा। तो मैं इन्फ्लेशन को बढ़ाना चाहूंगा या कम करना चाहूंगा? मैं इन्फ्लेशन को बढ़ाना चाहूंगा या कम करना चाहूंगा? देखना मैं आप लोग से ही कैसे निकलवाता हूं चीजें, कॉन्सेप्ट कैसे निकलवाता हूं। आप बताओ मुझे, इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, उसका इंपैक्ट देख रहे हो आप, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ रहा है, वैल्यू ऑफ मनी बढ़ रहा है। मैं इन्फ्लेशन के साथ क्या चाहूंगा? इन्फ्लेशन को बढ़ाना चाहूंगा या इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना चाहूंगा? सीधी सी बात है, I will want to, I will want to decrease inflation, बराबर है। सो इन्फ्लेशन को मैं कंट्रोल करना चाहूंगा। कैसे कंट्रोल करूं मैं इन्फ्लेशन को? कैसे कंट्रोल करूं मैं इन्फ्लेशन को? मैं आपको बताता हूं, सबसे बेस्ट तरीका है इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने का is decrease the liquidity in the market. Market में पैसा ही नहीं होगा। देखो इन अगेन जिम्बाब्वे वाला एग्जांपल, क्यों इन्फ्लेशन बढ़ा? क्योंकि लोगों के हाथ में फ्री पैसा आ गया। अगर वो इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना था जिम्बाब्वे को, तो जिम्बाब्वे को क्या करना चाहिए था? कहना इसे जो अनलिमिटेड प्रिंटिंग ऑफ करेंसी है उसको स्टॉप कर देना चाहिए था। कहना इसे जो लोगों के पास पैसा है उसको स्टॉप कर देना चाहिए था। तो अगर आपको इंक्रीज डिक्रीज करना है ना इन्फ्लेशन, तो आपको डिक्रीज करना पड़ेगा लिक्विडिटी इन द मार्केट। आपको डिक्रीज करना पड़ेगा liquidity in the market. So आपने डिफ्लेशन अगर रिड्यूस कर दिया है।
अगर आपने अगर आपने इन्फ्लेशन को डिक्रीज करना है, कंट्रोल करना है, तो you will have to decrease the liquidity in the market. और मार्केट को अगर आपको लिक्विडिटी डिक्रीज करना है, then in that case क्या करोगे? इंटरेस्ट रेट को आप कैसे खेलोगे? क्या आप लोग सोच सकते हो क्या? देखो देखो मैं वापस से आप लोगों को ये कनेक्शन बताता हूं, ठीक है। इन्फ्लेशन डिपेंडेंट होता है लिक्विडिटी के ऊपर। जितना मार्केट में लिक्विडिटी होगा, अपन ने देखा जिम्बाब्वे, जितना मार्केट में फ्री पैसा था उतना इन्फ्लेशन बढ़ते गया। सो if liquidity, मैं इधर लिख सकता हूं आपके परमिशन के साथ, समझा दिया है that if liquidity increases, market में फ्री का पैसा है तो इन्फ्लेशन के ऊपर क्या इंपैक्ट आएगा? इन्फ्लेशन बढ़ेगा। बट if liquidity decreases, तो आप मुझे बताओ इन्फ्लेशन के ऊपर क्या इंपैक्ट आएगा? इन्फ्लेशन कम हो जाएगा, इन्फ्लेशन कम हो जाएगा। जी हाँ, बराबर है। अब उसको लिक्विडिटी को मार्केट में पैसा कम करना है तो उसके लिए क्या करता है पता है RBI governor? RBI governor interest rate को इंक्रीज कर देता है, क्योंकि अगर उसने इंटरेस्ट रेट को इंक्रीज किया तो मार्केट में लोन मिलना महंगा हो जाएगा। इंटरेस्ट रेट इंक्रीज हो गया तो लोन मिलना मुश्किल। यही तो जापान में गड़बड़ हुआ, वो लोग ने इंटरेस्ट रेट को डिक्रीज किया, लोन मिलना इजी हो गया, सब लोग लोन लेते गए, लोन लेते गए, <clears throat> डिमांड बढ़ गया, डिमांड बढ़ गया, इन्फ्लेशन बढ़ गया, एसेट बबल। तो वो ना होने दूं मैं, इसके लिए मैं क्या करूंगा, I will automatically क्या करोगे, अगर मुझे ये लिक्विडिटी को डिक्रीज करना है, मैं ये इंटरेस्ट रेट्स को, मैं ये इंटरेस्ट रेट्स को क्या कर दूंगा, डिक्रीज करूंगा, सॉरी इंक्रीज करूंगा। क्यों ऐसा, क्यों ऐसा? क्योंकि अगर मैंने इंटरेस्ट रेट, देखो आज की तारीख में कोई भी चीज आपको चाहिए तो लोन पे लोगे आप, ठीक है। अब अगर मार्केट में इंटरेस्ट रेट बढ़ गया है तो आप लोन लेना बंद कर दोगे, आप लोन लेना बंद कर दोगे तो मार्केट में पैसा सर्कुलेशन कम हो जाएगा, मार्केट में सर्कुलेशन ऑफ पैसा कम हुआ, लिक्विडिटी डिक्रीज हो गया, इन्फ्लेशन बट ऑब्वियसली डिक्रीज होगा, and that's how you maintain the balance. ए समझी गुडू एवरीबॉडी, क्या अब आप भी आरबीआई गवर्नर बन सकते हैं? यस सर, आज के इस सेशन के बाद, इस पावरफुल सेशन के बाद डेफिनेटली आप बन सकते हैं फॉर श्योर। मतलब आप ये किसी को भी दिखाना जिसको बेसिक समझना है ना, मार्केट का, फाइनेंस का, इंटरेस्ट रेट्स, इन्फ्लेशन कैसे इंपैक्ट करते हैं, उसको ये लेक्चर दिखा देना। ये लेक्चर मैं वीडियो में यूट्यूब पे डाल दूंगा, किसी को भी आप आपके फ्रेंड्स को, फैमिली को, you know probably even show it to your parents, your mother, even she will be able to connect and relate to it. And उनको भी एक अलग लेवल का इंटरेस्ट आएगा, वो भी समझ पाएंगी चीजों को। हर आदमी समझना चाहता है यार ये बेसिक चीज तो एवरी डे बेसिस पे आपके इन्फ्लेशन कनेक्टेड हो आप, इंटरेस्ट रेट से कनेक्टेड हो आप, बट कभी अपन लोग उसको समझ नहीं पाए एक, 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 एक बेस नजरिए से। I hope अभी आपको समझ में आया होगा that now if you are the RBI governor, अब देखना मैं क्या इंपैक्ट पे लेके जाता हूं आपको। If you are the RBI governor, if you are the RBI governor, ठीक है, अब इंपैक्ट समझना, then inflation अगर बढ़ेगा तो आप क्या करोगे, आप क्या करोगे? Can I say as a RBI governor I will want to, inflation का इंपैक्ट क्या आएगा? I will want to decrease the liquidity. पूरा इंपैक्ट बताते जाओ। Can I से मैं लिक्विडिटी को डिक्रीज करना चाहूंगा? लिक्विडिटी को डिक्रीज करने का रिमोट कंट्रोल मेरे हाथ में है। कैसे, कैसे मेरे हाथ में क्या रिमोट कंट्रोल है? Correct, it is interest rates, it is interest rates, and ये interest rates I will want to increase. ए समझ गए? क्या ये इंपैक्ट आपको समझ में आ गया क्या? बड़े बड़े है ना, <clears throat> chartered accountants को भी ये चीज नहीं पता होती है। Chartered accountants, leave aside student, ये इंपैक्ट समझ में आया आपको एवरीबॉडी? अगर आप लोग को ये इंपैक्ट समझ में आया तो मैं आगे का इंपैक्ट आपको बताता हूं।
यस आ रहा है। अब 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 इंटरेस्ट रेट्स में इंटरेस्ट आ रहा है। <clears throat> चलो अब मैं आपको आगे का इंपैक्ट दिखाता हूं, ध्यान से समझना। Now look at this, इसका इंपैक्ट क्या होगा पता है आपको? इन्फ्लेशन, लिक्विडिटी, लिक्विडिटी का इंपैक्ट इंटरेस्ट रेट पे आ गया है। अब इंटरेस्ट रेट बढ़ गया है। आप मुझे बताओ, अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा तो आप, आप रियल एस्टेट प्रॉपर्टी खरीदोगे या नहीं खरीदोगे? <clears throat> सोच समझ के बताना। इंटरेस्ट रेट मार्केट में बढ़ गया है तो लोन लेना आपके लिए महंगा हो गया या सस्ता हो गया? महंगा हो गया या सस्ता हो गया? नहीं खरीदेंगे, आपके लिए लेना महंगा हो गया, कॉस्टली हो गया, बराबर है, नहीं खरीदेंगे। अब अगर आप रियल एस्टेट नहीं खरीदोगे इंटरेस्ट रेट बढ़ने की वजह से, तो उसकी वजह से रियल एस्टेट का स्टॉक मार्केट के, रियल एस्टेट के जो स्टॉक्स है उसका स्टॉक मार्केट पे क्या इंपैक्ट होगा, आप लोग ही बताओ, मैं नहीं बता रहा, आप लोग ही बताओ। चलो खुश, आप लोग ही बताओ उसका रियल एस्टेट मार्केट पे क्या इंपैक्ट होगा, बोलो बोलो, चल चल भाई। आप इंटरेस्ट रेट बढ़ रहा है, आप बोल रहे हो सर मैं तो रियल एस्टेट नहीं खरीदूंगा सर, लोन बहुत महंगा हो गया है सर, अभी नहीं खरीदूंगा। <clears throat> तो ठीक है, तो आप रियल एस्टेट नहीं खरीदोगे तो रियल एस्टेट का डिमांड मार्केट में क्या हो जाएगा? क्या ना इसे कम हो जाएगा? यस, इंपैक्ट समझो, इंपैक्ट समझो, रियल एस्टेट का डिमांड कम। अगर रियल एस्टेट का डिमांड कम तो कहना इसे रियल एस्टेट का ओवरऑल डेवलपमेंट कम हो जाएगा। अगर रियल एस्टेट का ओवरऑल डेवलपमेंट कम हुआ तो रियल एस्टेट के ऊपर डिपेंडेंट होती है cement and steel industry, for example cement and power industry, क्या हो जाएगा उनका भी? तो cement and steel industry down, infra down, power down. तो ऐसे टाइम पे कौन से मार्केट में इन्वेस्ट नहीं करना है, समझ में आ गया क्यों ये सब डाउन? इंटरेस्ट रेट की वजह से, इंटरेस्ट रेट की वजह से, क्योंकि इंटरेस्ट मार्केट में महंगा हो गया है। सर तो बढ़ेगा तो क्या होगा? अब आप समझ गए, अब आप समझ गए। यस, सो यही बोलते हैं ना कैट एंड माउस गेम चालू रहता है स्टॉक मार्केट में, कभी ऊपर कभी नीचे, कभी ऊपर कभी नीचे। <laughs> समझ गए?
चल अब तो सर सब मार्केट पूरा डाउन हो जाएगा तो पूरा सब लोग पैसा विड्रॉ करके पूरा मार्केट ही टूट जाएगा? नहीं, अब कुछ STOCKS है उनको ध्यान से समझना। अब मैं आपको बताता हूं एक स्टॉक जिसका नाम है फार्मा स्टॉक। अब मेरे को बताओ, इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा, ठीक है, उससे आप real estate, cement, steel, infra, power ये सब कम होगा, सब कनेक्टेड है, बट क्या आप दवाई खाना बंद कर दोगे? क्या आप बीमार पड़ना बंद हो जाएगा आपका? बोलो, the answer is no. So can I say pharma stock तो वैसे के वैसे ही रहेंगे। अब ध्यान से सुनना मेरा एनालॉजी। मालूम है वो मूवी देखा है तुम लोग ने, धमाल? मालूम है धमाल में वो चार लोग रहते हैं, तो और उसमें वो लोग बोलते हैं अच्छा कौन आगे आना चाहेगा, तो बाकी तीन लोग पीछे आ जाते हैं, तो आदि ऑटोमेटिकली आगे हो जाता है। फिर आदि बोलता है हाँ मैं हमेशा आगे कैसे आ जाता हूं, क्यों तू आगे नहीं आया, बाकी तीन लोग पीछे आ गए। अब ध्यान से सुनना, फार्मा उधर का उधर ही है, but real estate, cement, steel, infra, power, कहना से ये डाउन पे आ जाएंगे। तो अब मैं ये cement, real estate, infra, power वाली इंडस्ट्रीज में तो इन्वेस्ट कभी नहीं करूंगा, बट कहना से फार्मा स्टेडी है तो मैं एटलीस्ट इसमें इन्वेस्ट कर दूंगा कि मेरा पैसा स्टेडी तो रहे। अब अगर इसमें मैं इन्वेस्ट करना चालू करूंगा, बाकी लोग भी इसमें इन्वेस्ट करना चालू करेंगे, तो ये स्टेडी है बट इसका भी डिमांड बढ़ जाएगा क्योंकि लोग इसमें इन्वेस्ट करना चालू कर रहे हैं, तो फार्मा का डिमांड बढ़ जाएगा क्योंकि उसका ओवरऑल मार्केट स्टेडी रहेगा। Are we understanding guys? वैसे ही, वैसे ही फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स जिसको अपन बोलते हैं, जैसे अपना क्या मैं नहाना बंद कर दूंगा, real estate price interest rate increase हो गया है तो क्या मैं शैम्पू करना बंद कर दूंगा, हाथ धोना बंद कर दूंगा? एफएमसीजी भी स्टेडी रहेगा, पीपल will start investing, उसका डिमांड बढ़ेगा, उस स्टेडीनेस की वजह से उसका डिमांड बढ़ जाएगा और वो इंक्रीज हो जाएगा क्योंकि बाकी लोग डाउन पे है। वैसे ही, वैसे ही और एक सेक्टर है जिसका नाम है IT sector, उसका डिमांड बढ़ जाएगा क्योंकि IT sector is majorly into export and, and, and एक IT sector अगर मेजरली एक्सपोर्ट में है, अब ध्यान से समझना, ध्यान से समझना कि इंपैक्ट क्या आएगा डॉलर के ऊपर, because अब अपने, अपना इंटरेस्ट रेट्स बढ़ा दिया है, कहीं ना कहीं इंफ्लेशन बढ़ गया था, इसकी वजह से अपने मनी का वैल्यू कम हो गया है एंड इसके वजह से डॉलर वैल्यू will increase, इसकी वजह से डॉलर वैल्यू will increase, इसकी वजह से डॉलर वैल्यू will increase. अगर डॉलर बढ़ता है तो अपन एक्सपोर्ट कर रहे हैं, एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो डॉलर आ रहा है, डॉलर का वैल्यू तो बढ़ रहा है, तो अपना IT company भी चढ़ जाएगा, बढ़ जाएगा।
But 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 we import crude oil. तो जो चीज एक्सपोर्ट किया अगर वो बढ़ा तो क्रूड ऑयल के ऊपर क्या इंपैक्ट आएगा? हाँ, क्रूड ऑयल डिक्रीज हो जाएगा, क्योंकि अब मैं इंपोर्ट कर रहा हूं और डॉलर का वैल्यू बढ़ रहा है, तो क्रूड ऑयल का कॉस्ट डिक्रीज हो जाएगा। आप देख रहे हो कितना इंपैक्टफुल है ये एक चीज, और बाकी सारा चीज के ऊपर कैसे एक एक का इंपैक्ट आ रहा है। This is how the financial market functions. ये तो मैंने खाली एक एस्पेक्ट बताया, इसके साथ तो और बहुत सारी चीजें कंबाइन होती है, तब जाके टोटलिटी पे मार्केट फंक्शन होता है। बट अपने को ये बेसिक ही नहीं पता होता है, अपन कहां पे बाकी टोटलिटी के चीजों को देखने जाएंगे पुष्पा, कहां पे देखने जाएंगे। एंड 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 जब भी भी इंटरेस्ट रेट इंक्रीज होता है तो बॉन्ड के वैल्यू पे उसका क्या इंपैक्ट आता है वो अब मैं आपको बताऊंगा, and you will get a full clarity. Yes, so भाई ऐसे सब चीजें कनेक्टेड होती है, ठीक है। सो डॉलर, डॉलर क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि देखो इन्फ्लेशन बढ़ा है। अब इन्फ्लेशन बढ़ा है तो आपका जो रुपीज है उसका वैल्यू कम हो गया है। अब आपके रुपीज का वैल्यू अगर कम हो गया है then definitely, definitely say for example पहले एक डॉलर का 90 था, अब आप एक डॉलर में आपके वैल्यू रुपी का वैल्यू तो कम हो गया है, तो अब एक डॉलर के लिए सौ, सौ आ जाता है। And that is where dollar has increased. And last जो मैंने आपको बताया, जो बॉन्ड है ना, बॉन्ड, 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 ये बॉन्ड का वैल्यू, ये तो अपने को पूरा एक चैप्टर में पढ़ना है, बट बॉन्ड का वैल्यू भी कम हो जाएगा जब इंटरेस्ट रेट बढ़ जाएगा। इसका एक एग्जांपल दे देता हूं फिलहाल, समझे तो ठीक, नहीं समझे तो बाद में तो समझाऊंगा। से फॉर एग्जांपल से रिलायंस है, रिलायंस, ठीक है, रिलायंस ने बॉन्ड इशू किया, ठीक है, रिलायंस ने बॉन्ड इशू किया से 2023 में फॉर एग्जांपल, और ये बॉन्ड इशू किया उन्होंने at the rate 8% interest. Bond पे आपको पता है फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है। अब मार्केट सिनारियो चेंज हो गया, मार्केट में 2025 में इंटरेस्ट रेट इंक्रीज हो गया, इंटरेस्ट रेट इंक्रीज हो गया टू 11%। अब आप मेरे को बताओ क्या होगा, जैसे ये मार्केट में इंटरेस्ट रेट 11% हो गया, ये वाला जो बॉन्ड है ये वाला जो बॉन्ड है सब लोग सेल करना चालू कर देंगे और सब लोग ये वाला बॉन्ड बाय करना चालू कर देंगे 11% वाला। जैसे ही इसको सेल करना चालू कर देंगे, कोई भी चीज के ऊपर सेलिंग प्रेशर आता है, कोई भी चीज के ऊपर, समझो इसके ऊपर सेलिंग प्रेशर आया तो उसका वैल्यू डाउन हो जाएगा। जैसे उसके ऊपर परचेजिंग प्रेशर आता है, मतलब लोग को चाहिए, डिमांड बढ़ता है तो उसका वैल्यू बढ़ता है। यहाँ पे सेलिंग प्रेशर आएगा, लोग बेचना चालू कर देंगे। क्यों बेचना चालू कर देंगे? क्योंकि लोग शिफ्ट हो जाएंगे 11% वाले के ऊपर, and that is where value of bond will, जी हाँ, decrease. This is how the whole chain is connected. आज के बाद जब आप पढ़ेंगे ना economic times, you will be able to connect to each and everything that I have just said to you. ए समझ गुरु एवरीबॉडी, क्या आप लोग को समझ में आया मैंने जो भी अभी समझाया? क्लियर हुआ आप लोग को? पक्का? श्योर, डैम श्योर? ठीक है, ओके, वेरी नाइस। चलो अब आप अपना काम फटाफट करेंगे। क्लियर है गाइस? यस। कैसा लगा आज का mind blown session? <laughs> Got it? Great, great. Yes, so आज यही आप लोग को बेसिक्स मुझे समझाना था। This is how the market functions, and इसी का लिए ये मैंने सेशन लिया। मैंने बोला था आपको आज अपन और कुछ नहीं करेंगे, वन एंड हाफ आवर हुआ है, वन एंड हाफ आवर का सेशन लूंगा अप्रॉक्स, एंड एक, एक बेसिक इंस्टॉल कर दूंगा, इंस्टिल कर दूंगा। बाकी जो चैप्टर्स करना है वो तो करना ही है यार, वो तो करवाना ही वाला, आने वाले 3 महीने वही करना है अपने को। बट ये भी चीजें जानना कितनी जरूरी थी अपने, है ना? ग्रेट। चलो, क्या क्या समझ में आया आज आपको? क्या क्या समझ में आया? हाँ, इंटरेस्ट रेट सबसे पहले, सबसे बड़ा गेम खेलता है इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन बढ़ेगा तो अपने को लिक्विडिटी कम करना है, लिक्विडिटी कम करना है। हाँ हाँ, बोलो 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 बोलो। तो इंटरेस्ट रेट बढ़ाएंगे, उसका impact real estate, cement, steel, power, ये सारे stock down. But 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 pharma, IT, FMCG, ये सारे stock up, dollar up, crude oil, जो भी चीज आप इंपोर्ट कर रहे हो, बेसिकली क्रूड ऑयल आप इंपोर्ट कर रहे हो, आप गोल्ड भी इंपोर्ट करते हो, अप, और बॉन्ड का वैल्यू डाउन। ए समझ गए? क्लियर गाइस? इधर चाहिए तो गोल्ड भी लिख सकते हैं अपन लोग।
ठीक है, इंपोर्ट कर रहे हो, जो भी चीज इंपोर्ट करते हो डाउन होगा। चलो guys done. So I hope आप लोग को ये पूरा सेशन समझ में आ गया होगा। ठीक है, आज का मेरा फोटो लेके स्टेटस बनेगा ये, ये मेरा आज का फोटो लेके स्टेटस बनने वाला है, जैसे कल AFM के फेजेस बने थे। Okay, it's time for me to say hasta la vista guys, take care, keep smiling, had a great session. कल से अपन स्टार्ट करेंगे अपनी journey of chapters of AFM, but ये बेसिक जानना जरूरी था। I hope everybody is clear till now with all that has happened so far. Thank you. Are you enjoying the sessions, guys? Yes? Keep doing that. Bye-bye. Thank you. Hasta la vista.